सो गाइज वेलकम बैक टू माइक्रो क्लासिज हमारी सीट एट की जुलाई दोजार चोबिस के लिए इंपोर्टेंट क्लासी चल रही है आज का मारा सब्जेक्ट है सीडीपी बालविकास सीडीपी की ये पैतालिस वी कलास है आज का मारा टोपिक रहेगा जब हम बच्चों क हम उल्यंकन करते हैं तो अलग-अलग प्रस्णों का परियोग करते हैं तो किस-किस प्रकार के हम प्रस्णों का परियोग करते हैं उनके क्या विशेशताएं होती हैं तो जैसे अभिसारी प्रस्ण अप्सारी प्रस्ण मुक्तंत वाले प्रस्ण बंद अंत वाले प्रस्ण व्यक्तिनिस्ट प्रस्ण वस्तोनिस्ट प्रस्ण यह सब क्या होते हैं या पिर इसके लावा important कोई और question होता है तो में भी हम discuss करेंगे इसके साथ ही हम इसी class में यह भी देखेंगे कि इस topic से seat at के paper में किस किस तरह के important question बार-बार पूछे जा रहे हैं में हम इस class के last में देख लेंगे तब आज का हमारा topic है मुल्यंकर में परियोग किये जाने वाल प्रस्ण बंदंत मुक्तंत वस्तुनिस्ट व्यक्तिनिस्ट क्लोज test इसके लावा भी copy होते हैं आपके देकिन मैं seat at नहीं पूछ रहा तो उनकी बात हम नहीं करेंगे seat at जिस question को पूछ रहा है उसी question के हम बात करेंगे सब से पहले बात कर ल нормально इनुन सी में तो तरफ्य बहुते हैं close ended question बोलते हैं वस्तुनिस्ट प्रसन भी हम इने कहते हैं objective question इंगलीस में बोलते हैं अभिसारी प्रसनी या अभिसरन उत्तर वाले प्रसन ये सारे नाम सीट पूछ चुका है आपसे सब नाम आपके पेपर में आ चुके हैं यह अलग-अलग कोश्चन में अलग-अलग नाम सीटैट दे देता हैं इंगलिस में आप देखे तो क्लोज एंडिड़ वाले कोश्चन या अब्जक्टिव कोश्चन यह दो नाम आपको याद रखने हैं हिंदी में बंद अंत वाले प्रसन वस्तुनिस्ट प्रसन और अभी सारी प्रसन यह तीन नाम आपको याद रखने हैं तीन नाम सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं उन प्रस्णों को हम बोलते हैं बंद अंत वाले प्रस्ण है, मतलब उनका जो अंत है वो बिल्कुल बंद है, बच्चा अपनी मर्जी से कुछ भी उत्तर नहीं दे सकता, जो उत्तर बच्चे ने रटा है, वही उत्तर बच्चे को देना होगा, वस्तुनिस्ट प्रस्ण और अभिसारी प्रस्ण, यह सब उन नहीं बोलते हैं, जैसे बारात की राजदानी क्या है, अब इस कोश्चन का एंसर फिक्स है, नहीं दिल्ली, बच्चे को यही देना होगा, अगर कुछ इधर उधर देगा बच्चा, तो उसका कोश्चन गलत हो जाएगा, तो यह क्या यह बंद अन्त वाला प्रस्ण हुआ, यह अभिसारी प्रस्ण हुआ, अभिसारी प्रस्ण, बस्तो निष्ट प्रस्ण, बंद अन्त वाले प्रस्ण कैसे होते हैं, ऐसे प्रस्ण, जिनके उत्तर निष्चित होते हैं, उन उत्रों को बच्चों को पहले रटना होता है, और मर्जी से कह दें, फलो के नाम बोलने हूंगे, हमने बच्चों को फिक्स कर दिया है, अब तक आप ने जितने भी फलो के नाम रटे हैं, उनमें से कोई भी एक बता दो, तो बच्चों ने रटे रटाये उत्रो कोई देना होता है बच्चों के इस कोश्चन में भी, या फिर उत्री बारत के एक मान राजा थे, ये कोश्चन है हमारा, अब इस कोश्चन में भी क्या है, जो राजाओ के नाम बच्चों ने पहले रट रखे हैं, उत्तर बारत पर जिन्हों ने राज किया हैं, उन में से किसी एक राजा के नाम बच्चों को बताना होगा, चाहिए ऐसे question को बंदंत वाले प्रस्ण वस्तोनिष्ट प्रस्ण या अभी सारी प्रस्ण बोलते हैं अब इनके बारे में जो लिखवया वो पढ़ लेते हैं यह ऐसे प्रस्ण होते हैं जिनके उत्तर पहले से ही निश्चित होते हैं बच्चों को वही रटे रटाई उत्तरों को देना होता है अपनी मर्जी से बच्चे कोई उत्तर नहीं दे सकते हैं जैसे इस प्रकार के प्रस्ण यह होते हैं यह उधारन हैं हमने आपको बता दिये हैं यह प्रशन बालकों को रटने पर बल देते हैं और उनकी सोच को सीमित करते हैं बच्चों को क्रियेटिविटी के लिए नहीं बढ़ाते हैं बच्चों की क्रियेटिविटी को नहीं बढ़ाते हैं या बच्चों की क्रियेटिविटी सरजनात्मक्ता को बढ़ाने पर बल नही है अभिसारी चिंतन और अभिसारी प्रस्ण यहां से आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम है तो यह चीजे तो आप सिमिलर यह अभिसारी प्रस्ण के लिए अभिसारी चिंतन आपको करना होगा अभिसारी चिंतन का मतलब होता है रट रट है चिंतन निस्चित चिंतन जो चीज प्रकार के प्रिक्सटों को त्यार करना कठीन होता है लेकिन इस प्रकार के प्रिक्सटों का आंक थी daha होता है अगर यह प्राशन हराब है तो हम इनका परियोग क्यों करते हैं पस इनका आंक्लन थोड़ा अच्छा हो जाता है जैसे कि हमारे जो competitive exam है उनमें इनी तरह के प्रस्णों का परियोग किया जाता है क्योंकि इनके उत्तर निस्चित होते हैं तब हम उनका जो आंकलन करते हैं उनकी जहां अच्छा है वह आसान हो जाते हैं लेकिन ये question use नहीं करने चाहिए अच्छे question नहीं होते हैं दूसरी बात है हमारी दूसरे तरह के question है अपसारी question मुक्त उत्तर वाले प्रस्ण है मुक्त उत्तर वाले प्रस्ण है open ended question व्यक्तिनिस्ट प्रस्ण है subjective question तो open ended question subjective question इंग्लिस में बोलते हैं हम इसे अब सारी प्रस्ण है, मुक्त उत्तर वाले प्रस्ण है, व्यक्तिनिस्ट प्रस्ण है, यह हिंदी में बोलते हैं, यह नाम आपको याद रखने होंगे अब देखो, कुछ ऐसे प्रस्ण होते हैं, जिनके उत्तर पहले से रटे रटाय नहीं होते हैं, जिनके उत्तर पहले से फिक्स नहीं होते हैं बच्चे अपने अनुभाव के आधार पर, अपने एक्सपिरियंस के आधार पर, अपनी स्रजिनात्मक्ता के स्तर के आधार पर कुछ भी उत्तर लिख सकते हैं, ऐसे प्रसनों को हम अप सारी प्रसन बोलते हैं, व्यक्तिनिस्ट प्रसन बोलते हैं, मुक्त उत्तर वाले प्र कोई रटर रट रट सवाल का हो यह नहीं सकता महाधीप किसे कहते हैं आप बच्चे अपने ईसाब से अपने एक्सपीरेंस से महाधीप को किसी भी तरह से और नेित कर सकते हैं कि जो चार उर से जल से गिरावाए वह महाधीप होता है या वहYa Bhoamie जिसके आसपास जल होता है, महादीप होता है या बूमी का एक बड़ा छेतर महादीप होता है जो जल से ढखा होता है, जिसके पास में जल होता है तो बच्चे अपने experience से, अपने अनुबाव से कुछ भी कह सकते है कोई रटा रटाया फिक्स उत्तर नहीं देना है बच्चों को बारत की किनी तीन वर्तमान समस्याओं के बारे में लिखिये अब यहाँ पर बच्चे बारत की वर्तमान समस्याओं के बारे में लिखेंगे लेकिन कुछ भी समस्या लिख सकते हैं वें अपनी मर्जी से बच्चों को, तो ऐसे प्रस्णों को हम अब सारी प्रस्ण बोलते हैं, ये प्रस्ण अच्छे होते हैं, इन प्रस्णों का पहले से ही कोई निर्दारित उत्तर नहीं होता, इन प्रस्णों का उत्तर छादर अपने अनुभाव के आनुसार कुछ भी दे सकते हैं, ये सरजनात मक्ता आधी को सुधार दे हैं इन प्रसनों को तैयार करना तो असान होता है लेकिन इनका आकला अधी किस परस्ट नहीं होता क्योंकि ऐसे प्रसनों में हम निश्चित नंबर नहीं दे सकते कि इस दस में से हम आठ नंबर दे या साथ नंबर दे शिक्सक अपने लिखा हुआ है कि अपसारी व्यक्तिनिस्ट सरजनात मक्ता मोलिक मोलिक चिंतन समस्य समदान यह मिलते जूलते सब्द हैं इसका मतलब है यह सब्द हमेशा एक साथ चलेंगे पेरपर के लिए ध्यान रखना है आपको अगर कोई आप से पूछे आपसारी किस सब्द से जु है अपने उत्त देने के लिए बच्चे फिरी होते हैं अपने एक्स्पिरिंस से कुछ भी उत्त दे सकते हैं उन्हें रट कर उत्त नहीं देना होता नेक्स बात कर लेते हैं क्लोस टैस्ट की एक तरह एक Each मेंले उन tut तो ऐसे एक बड़ा पैरग्राफ होता है फिलिंदा ब्लैंक की तरह है और बच्चों को उन फिलिंदा ब्लैंक को भढ़ना होता है यह हमारा क्लोज टेस्ट कहलाता है यह भी एक बार आ गया था तो इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेना तो यह आज का मारा टोपिक था अब देख लेते हैं कि इस टोपिक से सीट आट की पेपर में किस तरह के कोश्चन पूछे जाते हैं सबसे पहला कोश्चन है हमारा निमलिकित में से कौन सा बच्चों को गंभी रूप से सोचने के लिए अमंतरित करता है मतलब यह जो कोश्चन लिखे हुए हैं इन में से कौन सा कोश्चन बच्चों को गंभी रूप से सोचने के लिए प्रेरित करेगा क्या आप इसका उत्तर जानते हैं क्या इसका सही जवाब क्या है क्या आप इसी तरह की इस सिती के बारे में सोच सकते हैं विभिन तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं तो यह कुछ कोश्चन लिखे हुए हैं इन में से हमें वह कोश्चन डूनना है जो बच्चों को सोचने के लिए ज्यादा प्रेडित करता है अब पहला उप्षन है हमारा क्या आप इसका उत्तर जानते हैं अगर बच्चे जानते होंगे तो यस काईगे नहीं जानते होंगे तो नो काईगे तो यह तो ज़्यादा सोचने के लिए बच्चों को प्रेडित करी नहीं रहा साही जवाब क्या है इसका बच्चे सही जवाब बताएंगे तो इसमें बच्चे कुछ ज़्यादा सोच नहीं रही है क्या आप इसी तरह की स्थिती के बारे में सोच सकते हैं तो इसमें बच्चे थोड़ा सा सोच रही है जो स्थिती आपके सामने है इस तरह कि किसी और स्थिति के बारे में सोच सकते हैं, कुछ आप है, तो बच्चे सोचेंगे, विबिन तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं, तो इसमें बच्चे सबसे ज़्यादा सोचेंगे, एक question को हम कितने तरह से हल कर सकते हैं, अलग-अलग तरीकों के बारे में नेक्स्की पॉस्टन है हमारा सरज नात्मक उत्रों के लिए क्या वेश्जक है मुक्त उत्तर वाले प्रशन एक अतयंत्र अनुसासित कक्षा पर्तेक्स प्रशन विश्य वस्तूअधारित प्रशन देखो मैंने का था कुछ सब्द हमेसे एक साथ चलेंगे सरज नात्मक्ता आप सारी चिंतन, मुक्त उत्तर वाले प्रस्न, कल्पना सीलता, तो यहाँ पर देखो सरजनात मक्त आया हुआ है और मुक्त उत्तर वाले आया, तो यह दोनों एक दूसरे से संबंदित हैं, तब इसका सही एंसर क्या हो जाता है, ए हो जाता है, इसका सही एंसर ए है, आप बच्चों के बोड़ के अग्जाम ले रहे हैं और आप बच्चों का पेपर बना रहे हैं तो आप उस पेपर में किस तरह के प्रसंट रखेंगे निमनिस्तरी अभी सारी निमनिस्तरी अपसारी उचिस्तरी अभी सारी उचिस्तरी अपसारी अब देखो अभी सारी प्रस मतलब हल के अपसारी प्रसन आप बच्चों को देंगे या अच्छे भारी वाले उची स्तर के अपसारी प्रसन आप बच्चों को देंगे तो हम अच्छे वाले अपसारी प्रसन बच्चों को देंगे भारी वाले उची स्तर के इसका एंसर डी हो जाता है नेक्स कोश्चन की होते हैं जिसमें बच्चे रटते हैं यह वस्तुनिस्ट होते हैं यह बात तो सही है यह चातुर की सोच को सीमित करते हैं यह भी बात सही है इनको अधिक बढ़ावा दिया जाना चाहिए यह गलत है इन प्रस्णों को हमें बढ़ावा नहीं देना चाहिए यह स्रजनात्मक्त मकता को पोशित नहीं करते, यह भी बात सही है, पोशित करना बढ़ाना तो इस रजनात मकता को नहीं बढ़ाते, सही बात है, तो हमें नहीं वाला उल्टे वाला उत्तर देना है, तो इसका अंसर हो जाता है, C, नेक्स कोश्चन है हमारा, किसी एक धातू का नाम बता है, यह किस परकार का प्रस्ण है, अब देखो, हमें एक धातू का नाम बताना है, मैटल, जितने भी धातू हमने रटी हैं, उन धातू के, उन धातू में से हमें किसी भी एक धातू का नाम बताना है, तो यह रटा रटा कौन से होते हैं जिन में बच्चे अपनी creative के हिसाब से कुछ भी उत्तर दे देते हैं तो हमें नहीं वाला उत्तर देना है यहाँ पर यह बालकों को मौलिक चिंतन के लिए प्रिरित करते हैं यह बात तो सही है यह स्रजनात्मक कोशलों का विकास करते हैं यह बात सही है ये कलपना अत्मक होते हैं मतलब बच्चे कलपना करते हैं परसनों में ये भी बात सही है इनके उत्तर सीमित होते हैं ये गलत है इनके उत्तर सीमित नहीं होते हैं इनके उत्तर तो कुछ भी फिक्स नहीं होते हैं बच्चे अपने अनुबाव से कुछ भी कह सकते हैं पॉर्टफोलियो भी अच्छा होता है लेकिन पॉर्टफोलियो को हम सबसे ज़्यादा अच्छा मानते हैं पिछली कलास में उने पढ़ा था कि पॉर्टफोलियो मुलंकन करने का सबसे अच्छा तरीका मना जाता है सम्वेधन सील इस्थिती की कलपना कीजिए और आपके मस्तिस्क में आने वाले विचारों को लिखिए अब एक टीचर अपने बच्चों से कह रहा है किसी भी एक सम्वेधन सील इस्थिती की कलपना कीजिए और आपके दिमाग में जो विचार आते हैं में लिखिए तो ये कि अपनी creativity के अनुसार किताब में आपने notebook में कुछ भी लिख सकते हैं, बच्चों के पास कोई limit नहीं है, तो यह आज की हमारी class थी, आज का हमारा topic था, अलग-अलग तरह के question, सीटाइट के paper में कौन-कौन से परियोग किये जाते हैं, आयोप इसे आप समझ पाएंगे, वीडियो अच्छी लगी हो, आप इसे अपने सीटाइट ग्रूप में दोस्तों के साथ सेयर कर सकते हैं, सीटाइट की इसी तरह से daily regular classes लेने के लिए, आप इस चैनल को subscribe कर सकते हैं, Till then, bye-bye, take care.